आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The question is Gymnosperms are wind pollinated archegoniates, insected pollinated archegoniates, water pollinated non-archegoniates, animal pollinated non-archegoniates. तो बात की गई है यहाँ पर Gymnosperms की। ओके, अब Gymnosperms क्या है? ये जो वर्ड जिम्नो है ये रिप्रेजेंट करता है नेक and sperm stands for seeds. मतलब ये वो प्लांट्स हैं जो कि नेक्ड सीड बियर करते हैं। मतलब यहाँ पर जो ओवेरी वॉल होती है वो एब्सेंट होगी, ओवेरी वॉल सीड को कवर नहीं करती है। अब ये हेटेरोस्पोरस प्लांट्स हैं, दो तरीके के स्पोर्स यहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं। अब पॉलन ग्रेन जो कि मेल गैमीट को रिप्रेजेंट करती हैं, तो ये जो पॉलन ग्रेन है ये रिलीज्ड होती है from the microsporangium and they are carried in air currents. किसके द्वारा कैरी होती हैं ये? एयर करंट्स के द्वारा। और किसके कांटेक्ट में आती हैं? Come in contact with the opening of ovules. Ovules की ओपनिंग के कांटेक्ट में आती हैं। अब यहाँ पर पॉलन ट्यूब होगी, पॉलन ट्यूब के अंदर हमारा क्या होगा? मेल गैमीट होगा, वो ग्रो करेगी कहाँ पर? टुवर्ड्स द आर्कीगोनिया। अब आर्कीगोनिया क्या है? हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है जिसके अंदर फीमेल गैमीट होगा और ये ओव्यूल के अंदर प्रेजेंट होगा। तो पॉलन ट्यूब के अंदर मेल गैमीट होंगे और ये आर्कीगोनिया तक ग्रो करेगी और उसके बाद अपने कंटेंट्स को रिलीज कर देती है। देन फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होगा, फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बनेगा, जाइगोट के अंदर डिवीजन होंगी और उससे क्या बनेगा? एम्ब्रियो बनेगा और ओव्यूल से हमारे सीड बन जाएंगे। तो यहाँ पर जो पॉलिनेशन हुआ है, जो मेल गैमीट है, जो पॉलन ग्रेन का ट्रांसफर हुआ है, वो किसके द्वारा हुआ है? एयर के द्वारा, विंड के द्वारा। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर ऑब्वियसली क्या होगा? Option number first, wind pollinated archegoniates. Insects pollinated नहीं होगा, water, animal, correct one, correct option होगा फर्स्ट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।